चलिए अब हम लोग क्या पढ़ेंगे, हृदय का सचित्र वर्णन करें। यानी हृदय को, हृदय का जो फिगर है इसको बनाइए, है ना। बनाने के बाद उसका चित्र बनाने के बाद उसका वर्णन करें। चित्र के अंदर यानी हृदय के अंदर हम लोग क्या-क्या पाएंगे और क्या-क्या हम लोग पढ़ेंगे, क्या-क्या उसके अंदर होता है, वो सारा चीज़ का जानकारी आप लोग को चलिए हम देते हैं। हृदय मानव का प्रमुख अंग है। हृदय क्या है? मानव का प्रमुख अंग है, ठीक है, यानी प्रमुख अंग माना जाता है, ठीक है। हृदय अगर आपके शरीर में अगर जो इतना काम करता है वो अगर काम करना बंद बंद कर दे तो हम लोग जीवित नहीं रह पाएंगे। जीवित क्या, थोड़ा सा अगर स्पीड उसे स्लो हो जाए तो हम लोग को दिल का धड़कन क्या होता है, लो हो जाता है। और धड़कन अगर बढ़ना ज़्यादा कर दे तो क्या दिल के अंदर क्या होता है, धक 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 करना शुरू हो जाता है। किसी किसी का देखोगे ना कि मतलब क्या होता है कि बहुत पेशेंट ऐसे भी होते हैं जो कमज़ोर हो जाते हैं ना, तो उसका धड़कन जो है तेज होने लगता है, ठीक है। तो धड़कन क्यों तेज होता है? जब कमज़ोर हो जाता है तो उसका ब्लड क्या होता है, कम हो जाता है, ठीक है। ब्लड कम होने के कारण ब्लड का सप्लाई जो होता है वो ज़्यादा नहीं हो पाता है। ज़्यादा नहीं होने के कारण उसका दिल का जो धड़कन होता है वो क्या होता है, धीरे धीरे तेज हो जाता है। लास्ट में डॉक्टर का सहारा लेके तब उसको दवाई लेने के बाद तब उसका धड़कन कम होता है। तो चलिए हम लोग शुरू करेंगे। हृदय मानव का प्रमुख अंग माना जाता है जो सभी अंगों से सबसे ज़्यादा व्यस्त रहता है। यानी शरीर के अंदर जितना भी हम लोग का पार्ट्स ऑफ बॉडी है, जितने भी हम लोग का पार्ट्स है शरीर के अंदर, सबसे ज़्यादा बिजी कौन रहता है, वो हृदय रहता है, ठीक है ना। वो जिसको हम लोग इंग्लिश में हार्ट कहते हैं, ठीक है। अभी देखोगे हम लोग का सीना में हाथ देके तो धक धक करते रहेगा, वो सबसे ज़्यादा काम वही करता है, ठीक है। मानव के शरीर का हृदय चार चैम्बर में विभक्त होता है, यानी चार चैम्बर में जो होता है वो बांटा गया है। इसके अंदर जो होता है चार चैम्बर होता है, ठीक। अब देखिए मानव के शरीर का हृदय चार चैम्बर में विभक्त है, जिसमें दो अलिंदा और दो निलय होता है, ठीक है। दो अलिंदा और, और दो क्या होता है, निलय होता है। और यहाँ देखिए दो आपको निलय होगा, एक आपको बाएं तरफ होगा और एक आपको क्या होगा, राइट वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल, उसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे, राइट वेंट्रिकल, और हिंदी में क्या बोलेंगे हम लोग, दाया निलय बोलेंगे हम लोग, दान दाया निलय। उसी प्रकार ये दाया हो गया तो ये आपका क्या हो गया, बाया हो गया, बाया निलय, ठीक है। इसके बाद हम लोग ऊपर में देखेंगे, इसी प्रकार हम फिर यहाँ देखेंगे दाया अलिंद, यानी चार चैम्बर में बटा हुआ है, एक दो तीन चार, ये आप देख रहे हैं, एक दो तीन चार, चार चैम्बर में बटा हुआ है कहाँ, हृदय के अंदर, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, दाया अलिंद, और यहाँ पे क्या होगा, ये बाया अलिंद, ठीक है ना। इंग्लिश में लिखा हुआ है।
इंग्लिश में लिखा है राइट एंटीरियम और यहाँ क्या है लेफ्ट एंटीरियम, यानी दाया अलिंद और यहाँ पे बाया अलिंद, ठीक है। ये आप समझ गए, ये चार चैम्बर में बांटा गया है। चार चैम्बर को हम लोग को समझना है। उसके बाद ये, ये आपको महाधमनी जो है ना, ये महाधमनी, और इसके बाद दूसरा क्या है आपको सिरा है, ठीक है ना, ये आपको सिरा मिलेगा। ये देखिए, ये छोटा छोटा यहाँ पे सिरा है, वैन जिसको हम लोग कहेंगे फुफ्फुस, फुफ्फुस सिरा कहेंगे। इस चीज़ के बारे में हम लोग जानकारी लेंगे हम लोग। तो यहाँ देखिए फुफ्फुस धमनी भी है, है ना, और एक है महाधमनी। महाधमनी और फुफ्फुस सिरा क्या है, वो सारा चीज़ हम लोग आगे चल के पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। अब देखिए चार चैम्बर में क्या है वो बटा हुआ है, ये आप लोग समझ गए। अब देखिए जिसमें दो अलिंदा और दो नीलिया होता है, दो अलिंदा और दो नीलिया होता है, है ना। ये अलिंदा समझ गए, दो ऊपर में होता है, दो नीचे, ये नीलिया होता है, ठीक, एक दाया एक बायां। आप एक चीज़ और बताइए, जो दिल का धड़कन जो है हम लोग को दिल के अंदर जो रहता है, दिल जिसको बोलते हैं, उसका वजन कितना है मालूम है आप लोग को? हाँ, तीन सौ ग्राम उसका वजन है, ठीक है ना। शरीर के अंदर जो रहता है उसका वजन कितना है, तीन सौ ग्राम, ठीक है। एक हृदय का वजन कितना है, तीन सौ ग्राम, ठीक। हृदय के बाएं भाग में शुद्ध रक्त बहता है। हृदय के जो बाएं भाग है, ठीक है ना, वो क्या है, शुद्ध रक्त बहता है। यानी इस साइड में जो बायां है ना, इसको बायां कहेंगे ना हम लोग, इस साइड में क्या होता है, ये शुद्ध रक्त बहता है, जो प्योर ब्लड, ठीक है ना, प्योर ब्लड इधर से बहता है। और इस साइड में क्या है, दाया है, तो दाया में क्या है, देखिए आप लोग, जबकि दाया भाग में अशुद्ध रक्त पाया जाता है, ठीक है, दाया में अशुद्ध रक्त पाया जाता है और बाएं में शुद्ध रक्त पाया जाता है। इसका मतलब क्या है कि एक तरफ से ब्लड जाता है तो गंदा जाता है, दूसरी तरफ से क्या निकलता है, फ्रेश निकलता है, साफ निकलता है। तो एक तरफ से फ्रेश निकलता है, एक तरफ से गंदा, ठीक है। हृदय वक्ष गुहा के, हृदय जो होता है ना, हृदय वक्ष गुहा के दोनों फेफड़ों के बीच स्थित है, यानी बात समझे कि नहीं। हृदय जो होता है यहाँ पे हम लोग का, जैसे इधर भी है इधर भी है, तो इधर क्या है, वृक्ष गुहा। इधर हम लोग क्या पढ़ेंगे इसको, वृक्ष गुहा। क्या, वृक्ष, वक्ष, वक्ष, वृक्ष बोलते हैं, वक्ष, व छ है ना, वक्ष गुहा। इस साइड में, इस साइड में हम लोग का क्या है, वक्ष गुहा। वक्ष गुहा किसको बोलते हैं, यानी इसको पंच जड्डी समझते हैं ना, पंच जड्डी समझते हैं ना, पंच जो होता है, पंच हड्डी है ना हम लोग यहाँ पे, इधर से पाँच है, इधर से पाँच है, ठीक है, उसको हम लोग क्या कहेंगे, पंच जटी, इसको पसली भी बोला जाता है, बोलता है ना हड्डी पसली तोड़ देंगे, ठीक है, बोलता है ना कोई हड्डी पसली तोड़ देंगे, ऐसा मार मारेंगे तो, तो हड्डी तो तोड़ेगा ही, तो पसली किसको बोलता है, ये ऐसे हम लोग का जो पंच जटी बोलता है ना, इस शरीर के अंदर इधर से पाँच है, इधर से पाँच है, जो हम लोग का कवच के रूप में है, अंदर जितने भी फेफड़े, ये है फेफड़ा है और किडनी है, ठीक है ना, सॉरी फेफड़ा है और लीवर है, और उसके बाद गोल ब्लाडर है, और आपको लिवर है, हार्ट है, ठीक है ना। ये जितने भी अंदर है ये हम लोग का क्या है, ये एक, एक समझिए कि ये पसली जो है एक बॉर्डर का तरह पे खड़ा है, कि सिपाही की तरह खड़ा है। कहीं भी किसी को चोट लगेगा तो सबसे पहले यहाँ लगेगा चोट, ठीक है ना। तो यहाँ चोट लगेगा तो ये क्या करेगा, सुरक्षा करेगा। हल्का फुल्का मारेगा तो ये क्या करेगा, सुरक्षा कर पाएगा, है ना। ये समझिए कवच है, यानी दोनों के बीच, यानी दोनों के बीच हम लोग का पाया जाता है। हृदय कहाँ पाया जाता है, यहाँ पे। ऐसा नहीं कि लेफ्ट साइड राइट साइड, हल्का सा आप तो लेफ्ट ही जाएगा, ठीक है ना, हल्का सा लेफ्ट ही जाएगा है, लेकिन बीच में थोड़ा सा लेफ्ट ही जाएगा यहाँ पे, इसलिए उसको बोलता है हृदय। हृदय कहाँ पे है, लेफ्ट साइड में है, इस साइड में है, नहीं, हल्का सा है, ज़्यादा नहीं है, फिर हल्का सा है, तो दोनों के बीच में थोड़ा सा, तो उसी के थोड़ा के थोड़ा सा के वजह से हम लोग क्या बोलते हैं कि हृदय कहाँ है, लेफ्ट में है, ठीक है। इस साइड वाला बायां वाला साइड में हम लोग का हृदय है, यानी हार्ट। हृदय वक्ष गुहा के दोनों फेफड़ों के बीच होती है, जो एक दोहरा झिल्ली से घेरा होता है। हृदय क्या है, एक दोहरा झिल्ली से भी घिरा है, ठीक है। उसके ऊपर जो देखोगे ना, इसके ऊपर कोई जानवर सब करता है तो आप लोग देखना, खस्सी वगैरह जो है ना होता है ना, इसके ऊपर देखोगे तो ये तो हृदय रहता ही है, उसके ऊपर जो एक झिल्ली जो होता है ना, इसके ऊपर झिल्ली देखिए वो घेरा रहता है, है ना, उसके ऊपर झिल्ली जो है वो घेरा रहता है। बस समझे कि नहीं। उसके बाद आगे देखो, जिसे क्या कहते हैं हम लोग, उस झिल्ली को हम लोग क्या कहेंगे, हृदयवरण कहते हैं। क्या कहेंगे, उस जो झिल्ली से जो घेरा रहता है उसे हम लोग क्या कहेंगे, हृदयवरण कहेंगे। बात समझे। दोहरी झिल्ली के बीच एक द्रव पाया जाता है। दोहरी झिल्ली जो हम लोग का है ना, उसके बीच में क्या पाया जाता है, एक द्रव पाया जाता है, जिसमें पेरिकार्डियल द्रव कहा जाता है, जिसे पेरिकार्डियल द्रव कहा जाता है। उस द्रव का नाम क्या है, पेरिकार्डियल द्रव कहा जाता है। रक्त परिसंचरण के लिए शरीर के अंदर, रक्त परिसंचरण के लिए, परि मतलब क्या, मतलब एक दूसरे जगह, इस एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए क्या, शरीर के, अब बेटा थोड़ा पानी लेके आता बेटी, आवाज़ तो मेरा चेंज हो रहा है, जी हाँ जा तो जल्दी फटाफट जाओ। रक्त परिसंचरण के लिए शरीर के अंदर पतली पतली नलियाँ पाई जाती है। नहीं, हम लोग का शरीर के अंदर जो होता है ना, ये जो जिसको हम लोग नस कहते हैं ना, वो छोटा छोटा, एक तो बहन भी होता है, मोटा होता है, लेकिन नस जो होता है हम लोग का वो छोटा छोटा होता है, ठीक है। वो हम लोग के शरीर के अंदर पाया जाता है। यानी मान के चलिए बड़ी शरीर में हम लोग को थोड़ा सा अगर नोच या छिला हुआ कुछ भी आ जाता है, या कहीं हम एक्सीडेंट कर जाते हैं या थोड़ा सा कट जाता है, तो ब्लड निकलता है। ब्लड कहाँ से निकलता है, वो छोटी छोटी नस से निकलता है। तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, उसके अंदर पतली पतली नलियाँ, उसको क्या कहेंगे, पतली पतली नलियाँ पाई जाती है, जिसे धमनी एवं शिरा कहा जाता है। क्या कहेंगे, धमनी एवं शिरा, जिससे हम लोग का ब्लड पूरे शरीर में जाता है ना, उसको उसमें दो, दो तरह का होता है, एक होता है धमनी और एक होता है क्या, शिरा। धमनी, धमनी में क्या होता है, शुद्ध रक्त बहता है, धमनी में शुद्ध रक्त बहता है, जबकि शिरा में अशुद्ध रक्त बहता है, ठीक है। यहाँ आप इसको समझो, धमनी हम लोग किसको कहेंगे, धमनी जैसे हम लोग का ये हाथ है ना, आप लोग देख सकते हो, ठीक है ना, अपना हाथ में भी आप लोग देख सकते हो। देखो यहाँ का नस आपको दिखाई पड़ रहा है, यहाँ का नस आपका मोटा है, ऐसे आप लोग चाप करिए, चापिए आप लोग, ऐसे चाप के देखिए, यहाँ का नस आप लोग का मोटा है ना, लगता है कि इसके नस को हम पकड़ लेंगे, है ना, इतना मोटा है, है कि नहीं। तो जहाँ जहाँ भी यहाँ पे है, पैर में है, पैर के नीचे में है, गांठ के ऊपर में है ना, तो जहाँ जहाँ ये सब नस है उसको हम लोग क्या कहेंगे, धमनी कहेंगे उसको हम लोग। उसको हम लोग क्या कहेंगे, धमनी कहेंगे। धमनी में क्या है, शुद्ध रक्त बहता है, ठीक है, शुद्ध रक्त। इसलिए, इसलिए जो उसको जो है ना, अल्लाह ताला ने उसको क्या किया, उसको इतना प्योर शुद्ध उसके अंदर है तो उसको क्या किया, उसको अंदर ही डाल दिया वो, है ना। ये नस देखोगे ना, ये नस हमेशा अंदर ही रहता है, बात समझे कि नहीं। ये नस ऊपर नहीं रहता है, नस के ऊपर देखोगे आप लोग, नस के ऊपर नस है, है ना। यहाँ आप लोग देखोगे नस के ऊपर नस एक है, नस दिखाई पड़ रहा है एक तो, आप लोग अपना अपना हाथ देखिए आप लोग, नस के ऊपर में भी एक पतली पतली नस है ना, जो आप लोग समझिए कि वो थोड़ा सा ब्लू कलर का है ना जी, ब्लैक ब्लैक लगता है ना, लगता है ग्रीन टाइप का, हाँ ग्रीन, ग्रीन कलर का होता है, जो आपको दिखाई पड़ता है, लगता है कि अंदर कुछ ग्रीन है, दिखाई पड़ता है ना। और जबकि मोटा वाला जो है, जिसको धमनी कहेंगे हम लोग, मोटा वाला, मोटा वाला में दिखाई नहीं पड़ता है, पतला वाला में दिखाई पड़ता है, दिखाई पड़ता है ना। तो वो क्या हो गया, वो अशुद्ध रक्त हो गया, ठीक है। यहाँ देखो, इधर से भी अगर देखोगे, अपना हाथ को अगर चापोगे ना तो और ब्लड वहाँ पे क्या होगा, जम जाएगा, ठीक है। मेरा हाथ तो काला है, दिखाई नहीं पड़ता है, ठीक है। आप लोग अपना अपना देखो, समझे कि नहीं, जो गोरा है उसका ज़्यादा दिखाई पड़ेगा। तो यहाँ देखो, यहाँ पे पूरा धमनी जो है ना, ये सिरा, इसको सिरा बोलते हैं, ये काला काला ऐसे ब्लू कलर का ना, क्या ग्रीन कलर का दिखाई पड़ता है ना जी, हाँ ग्रीन कलर का, हाँ हाँ ग्रीन कलर का दिखाई पड़ता है। तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, उसको हम लोग सिरा कहेंगे। सिरा में क्या अशुद्ध रक्त बहता है, सिरा में क्या अशुद्ध रक्त बहता है, ठीक है। और धमनी में क्या होता है, धमनी में शुद्ध रक्त, इसलिए अल्लाह ताला क्या किया, उसको, उसको अंदर ही डाल दिए। अगर कभी कटेगा तो ऊपर वाला ही कटेगा क्या,
इंजेक्शन तो लगाते हैं तो इसमें लगाते हैं तो
और इंजेक्शन में जो लगाते हैं ना हम लोग ना, तो वो क्या होता है, ऊपर वाला में लगाते हैं, ठीक है। ऊपर वाला जो होता है वो अशुद्ध रक्त होता है। अगर यहाँ अगर लगाएंगे हम लोग तो यहाँ पे वो शुद्ध में पहुँच जाता है, नहीं यहाँ भी ऊपर में जो होता है ना, यहाँ भी अशुद्ध में पहुँच, पहुँचता है। वो सीरा जो होता है ना ऊपर में रहता है, धमनी क्या होता है वो अंदर ही रहता है। बात समझे, धमनी में हम लोग इंजेक्शन नहीं देते हैं, धमनी में हम लोग इंजेक्शन नहीं देते हैं, ठीक है ना, सिरा में ही देते हैं। क्योंकि धमनी जो होता है थोड़ा मोटा भी होता है, बात समझे कि नहीं, और उसमें शुद्ध रक्त बहता है। और हम लोग डॉक्टर जो देता है तो वो किस में देता है, वो सिरा में देता है, यानी जिसमें अशुद्ध रक्त बहता है उसी में देता है। यहाँ हम लोग कभी हम लोग देते भी नहीं है ना, यहाँ देते हैं या फिर यहाँ पे यहाँ भी देते हैं। यहाँ ऊपर वाला जितना भी देखते हैं ना आप लोग, ये सब सिरा है, ठीक है ना, यहाँ ये सिरा है, ठीक है, यहाँ जितना भी है सब सिरा ही है। लेकिन अंदर में जो देखोगे, अंदर में कुछ कुछ है तो वो सब क्या है, वो सब धमनी है, बात समझे।
चलिए आप क्या है, जबकि सिरा में अशुद्ध रक्त पाया जाता है, हृदय का प्रमुख कार्य रक्त को पूरे शरीर में पंप यानी छिड़काव करना होता है। यानी हृदय का काम क्या है, पूरे शरीर को जो होता है रक्त पहुंचाना होता है। यानी कैसे पंप के जरिए, हृदय जो वहाँ पे क्या होता है, पंप मारता है, है ना। कोई भी कोई एक तो पाइप ले लो आप लोग, पाइप में एक तो पंप बना दो तो उसमें अगर पानी भर दोगे, अगर पंप को चापोगे तो पानी क्या होगा, छिड़केगा, आगे पीछे होगा ना। तो उसी प्रकार हम लोग का जो ब्लड है वो अधिकतर क्या ब्लड जो हम लोग का है, उसी प्रकार हम लोग का ब्लड जो पंप मारता है तो कौन मारता है, ब्लड को जो पंप मारता है तो कौन मारता है, वो आपको बोले कौन मारता है, आप लोग भी बोलिए, हाँ हार्ट, हृदय, ठीक है ना, हृदय पंप मारता है। तो उसी कारण क्या है कि जो जितने भी हम लोग का जो नस है, नस तक हम लोग का ब्लड पहुंच जाता है। कैसे पहुंचता है, वो पंप मारता है, जिस कारण वो पहुंचता है, ठीक है। अगर ब्लड पंप करना छोड़ देगा और जैसे हम लोग दिल धक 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 करता है ना, तो इसका मतलब क्या, वो काम करता है, वो पंप मारता है, पंप मारता है इसलिए धक धक करता है। पंप मार देना अगर जिस दिन बंद कर देगा उस दिन हम लोग ऊपर ऊपर में पहुंच जाएंगे। हाँ ठीक है, उस दिन हम लोग बस, हाँ हाँ बिना टिकट के हम लोग उड़ जाएंगे, ठीक है।
बिना टिकट के ऊपर।
हाँ अब आप लोग देखिए, हृदय का प्रमुख कार्य क्या है, पंप, पंप यानी करना यानी छिड़काव करना। मानव का हृदय सामान्य स्थिति में, मानव का जो हृदय है, मनुष्य का जो हृदय है सामान्य स्थिति में, यानी जो आदमी ठीक ठाक है बिल्कुल, है ना, उसका कितने बार पंप करता है, कितने बार दिल को धड़क धड़कता है, है ना, दिल धड़कता है कितना बार मालूम है ना, लिखा है था ना, सत्तर से बहत्तर बार उसका दिल क्या होता है, धड़कता है एक मिनट में, ठीक है ना। एक मिनट में कितना बार धड़कता है, सत्तर से बहत्तर बार उसका दिल धड़कता रहता है, यानी पंप काम करता है। चलिए हम लोग इसको यहीं तक ख़त्म करते हैं अभी।